दोस्तों सैमसंग यहाँ पर सिरफ 15 वोट की चार्जिंगा स्पोर्ट दे रहा है और मोबाइल बोक्स के अंदर आपको चार्जर भी नहीं दे रहा है लग रहा है अपने आपको न एपल कमपनी समयने लग गये है यह सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा दोस्तों आज किस वीडियो में हम कमपैरजन करेंगे सैमसंग गलेक्सी A14 5G स्मार्टफोन को वन प्लस नोड सी एटू लाइट 5G स्मार्टफोन के साथ में और आपको बताएंगे कि इन दोनों स्मार्टफों में से आखिर कौन सावाला आपकी नीड के क्योडिंग करती है और वहीं दूसरी तरफ वन प्लस के अंदर हमें 6.59 इंचिस की फुल HD प्लस IPS LCD डिस्पले दी गई है जो कि 120 हर्ट के रिफ्रेश रेट को स्पोर्ट करती है यानि कि दोस्तों डिस्पले आपर भाई कंटेंड वोचन के हिसाम से ना सैमसंग फोन की थोड़ी सी बढ 120 हर्ट का हाई ये रिफ्रेश रेट दिया गया न भाई एकनम स्मूदली वाली गेमिंग आपको करवा देगा और अब बारी आती है दोस्तों ओपरेटिंग सिस्टम की तो यहाँ पर सैमसंग का फोन आउट ओड़ा बोक्स एंडरोट 13 के साथ में आता है जोकि वन यूट यहाँ कि दोस्तों ओपरेटिंग सिस्टम के मामने में आपर सैमसंग का फोन ही विनर है क्योंकि आउट ओड़ा बोक्स हमें एंडरोट 13 मिल रहा है अच्छी बात है लेकिन अगर हमें यूआई में से किसी एक को चूस करना हो ना भाई तब आप यहाँ पर वन प्लस की तर वाला वर्दन दिया जो कि लाइटर है यार यह एक गल्थ कि यहाँ पर सैमसंग ने कोस्ट कटिंग सही में करी है और बात करेगर हम यहाँ चिपसेट की तो सैमसंग के अंदर हमें एक्जिनोस 1330 5G चिपसेट दिया गया जो कि 5 नानोमिटर टेकनोलजी पर बेस्ट है वही अगर आपको गेमिंग कर दिया ना तब आप यहाँ पर वन प्लस की तरफ ही जाना क्योंकि 120 हर्ट का रिफ्रेक्श रेट इसी में मिल रहा है आपको स्मूदली वाली गेमिंग कर दिया गया है और सबसे पहले हम बात करेंगे सैमसंग की तो इस फोन का में कैमरा 50 मेगा पि का मेंको धिक्मिंग कर रहा है पर यहां अगर इसकी जगा पर अल्ट्रावाइट कैमरा दे देती ना यार तो ज्यादा बड़ी है रहता और दोस्तो अब हम बात करते हैं फ्रेंट कैमरा की तो यहाँ पर सैमसंग के फ्रेंट में हमें 13 मेगा पिक्सल का सैल्फी कैमरा दिया गया है वहीं दूसरी तरफ वन प्लस के फ्रेंट में हमें 16 मेगा पिक्सल का सैल्फी कैमरा दिया गया है यानि कि भाई selfie lovers के साफ से यहाँ पर दोनी स्मार्टफोन बड़िया है और maximum video recording आप दोनी स्मार्टफोन के front और back camera से 1080 pixel तक ही कर सकते हैं और अब बारी आती है दोस्तो बैटरी डिपार्टमेंट के तो दोनी स्मार्टफोन यहाँ पर 5000 mAh की बड़ी बैटरी के साथ में आते हैं यानि कि भाई एक से देड़ दिन का बैटरी बैक आप आपको राम से मिल जाएगा उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी लेकिन यार यार फास्ट चार्जिंग में यहाँ बहुत जाला फरक है क्योंकि सैमसंग का फोन यहाँ पर 15 वोट की चार्जिंग को स्पोर्ट करता है यार 120-240 तक कमपनियां पहुँची है और सैमसंग सिरफ 15 वोट दे रहा है यहाँ पर स्पोर्ट वही पुराने जमाने वाला चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ वन प्लस फोन यहाँ पर 13 स्पोर्ट की फास्ट चार्जिंग को स्पोर्ट करता है यानि कि दोस्तो फास्ट चार्जिंग के मामले में यहाँ पर वन प्लस का फोन ही पड़िया है और यह ज़र एक ट्विस्ट वाली बाद बताता हूँ सैमसंग बेशक हमें यहाँ पर 15 वोट का स्पोर्ट दे रहा है लेकिन मोबाइल बोक्स के अंदर दोस्तों आपको चारजर भी नहीं मिलेगा भाई इस चीज़ का ध्यान रखेगा आपको चारजर भी नहीं दे रहे फूल टू फूल पैसा बचा रहे हैं बंदे अब बार यह आती है दोस्तों network connectivity की तो दोनी स्माटफ़न यहाँ पर 5G connectivity के साथ में आते हैं जिसमें Samsung का phone 7 5G band को स्पोर्ट करता है वहीं दूसरे तरह OnePlus का phone 5 5G bands को स्पोर्ट करता है यान की बाई टूली 5G connectivity का अगर आपको मज़ा लेना तो आप यहाँ पर Samsung की तरफ ही जरूर से जाएए और दोस्तो 3.5 mm jack भी हमें दोनों स्मार्टफोन के अंदर दिया गया है और बात करेंगर हम यहाँ स्पीकर के तो दोनी स्मार्टफोन यहाँ पर सिर्फ सिंगल स्पीकर के साथ में आते हैं दूसरी तरफ वन प्लस फोन के 6 प्लस 128 GB वेरियंट के कीमत है 20,000 पे और दोस्तो अगर मैं आपर अपना point of view दूना इन दोनों स्मार्टफोन के लिए तो देखे भाई अगर आपको fast charging से दिक्कत नहीं है और आपको charger box के अंदर नहीं मिल रहा उससे भी आप compromise कर सकते हो और वन प्लस की brand value वाला phone भी चाहिए तब आप यहाँ पर definitely वन प्लस की तरफ ही ज़रूर से जाए तो बस दोस्तो यही था मेरे कुछ honest opinions इन दोनों स्मार्टफोन के लिए और अगर आप इन दोनों में से किसी वाले कोई buy करना चाहते हैं तो link में नीचे description में देदूँग तो वहाँ से जाकर आप इन बाई कर सकते हैं खतम